Hey guys, welcome और welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज आई हूं मैं एक और नई recipe के साथ, जो है आलू छोले की ड्राई सब्जी, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और इस recipe को आप टिफ़िन में भी रख सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, बच्चे भी बहुत शौक से खाएंगे। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आप ट्राई करते हैं तो प्लीज़ मेरे साथ अपने एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करिएगा। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं और इस recipe को बनाते हैं।
अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
तो सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे छोले लिए हैं। तो ये एक कटोरी के करीब छोले हैं और यहाँ पे ये मैंने आलू लिए हैं, तो उनको दो बराबर हिस्सों में बांट लिया है। अगर आपके पास छोटे साइज़ के आलू हैं तो आप वो भी ले सकते हैं, अदरवाइज़ आपके पास मीडियम साइज़ के आलू हैं तो आप दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। तो ये दो चीज़ें मैंने ली हैं जो मेन है, आलू और छोले। तो चलिए अब आगे की तैयारी देख लेते हैं कि और किन चीज़ों की हमें ज़रूरत है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, जिसको बारीक बारीक मैंने चॉप कर लिया है। आप या तो मिक्सर जार में डालकर ग्राइंड भी कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे दो टमाटर लिए हैं, इनको भी मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। तो चलिए हम बाकी के मसाले भी देख लेते हैं कि और किन चीज़ों की हमें ज़रूरत है। तो यहाँ पे नेक्स्ट मैंने सबसे पहले ये गरम मसाला लिया है, Chole masala है। नेक्स्ट यहाँ पे आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है। नेक्स्ट ये स्वाद के अनुसार नमक है। नेक्स्ट यहाँ पे एक चुटकी हींग है, रिफाइंड ऑयल है, हरी मिर्च है। आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से ले सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट है। यहाँ पे दो से तीन तेज पत्ते हैं और नेक्स्ट यहाँ पे एक चम्मच जीरा है। तो चलिए फिर हम सब्जी बनाना शुरू करते हैं। तो गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें ऑयल डाला है, रिफाइंड ऑयल दो चम्मच के करीब। अब इसमें मैंने जीरा डाल दिया है और साथ ही साथ मैंने हींग पाउडर भी डाला है और तेज पत्ते भी मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। अब इन सभी चीज़ों को हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेते हैं। नेक्स्ट इसमें मैं प्याज डालूंगी जो बारीक चॉप करके रखी हुई थी मैंने। तो जीरा अच्छे से हो चुका है, अब मैं प्याज डाल देती हूँ और प्याज का कच्चापन निकालने तक हम इसको अच्छे से भून लेते हैं। मीन्स इसका गोल्डन ब्राउन हो जाने तक हम भूनेंगे।
इसमें मैंने हरी मिर्च भी ऐड कर दी है। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे और गोल्डन ब्राउन हो जाने तक हम इसको भून लेते हैं। तो यहाँ पे प्याज का हल्का सा कलर चेंज हो चुका है। अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी ऐड कर दूँगी ताकि ये अदरक लहसुन का पेस्ट और प्याज अच्छे से भुन जाए। तो इसको हम चलाते रहेंगे और भून लेंगे। तो ये देखिए प्याज अच्छे से भुन चुकी है। अब मैं इसमें टमाटर ऐड कर दूँगी और टमाटर ऐड करने के साथ साथ मैं इसमें नमक भी ऐड कर दूँगी ताकि जो हमने टमाटर डाले हैं वो जल्दी से गल जाएं। तो यहाँ पे मैंने अपने स्वाद के अनुसार नमक लिया था, तो उसको मैं ऐड कर दूँगी और अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको एक मिनट के लिए हम भून लेते हैं। तो अभी ये अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें अपने ड्राई मसाले डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर। और साथ ही साथ मैं यहाँ पे Chole masala जो मैंने लिया था उसको ऐड करूँगी और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसको भी हम अच्छे से मसाले को भून लेते हैं। तो मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें जो आलू और छोले लिए थे उसको ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद हम इसको ढक के एक से दो मिनट के लिए भाप में अच्छे से पका लेंगे ताकि जो भी मसाला है वो अच्छे से छोले में और आलू में एब्जॉर्ब हो जाए। तो यहाँ पे मिक्स कर दिया है मैंने। अब हम इसको एक मिनट के लिए ढक के पकाने के लिए छोड़ देते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हमारी सब्ज़ी एकदम रेडी है। ये देखिए आलू और छोले की ड्राई सब्ज़ी बिल्कुल बनकर तैयार है। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें। तो अब हम इसको एक सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए आलू और छोले की सब्ज़ी बनकर एकदम तैयार है। गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं इसको। बहुत ही टेस्टी लगती है अगर इस तरीके से बनाते हैं तो आप एक बार ज़रूर बनाएं और मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं कि आपने बनाया है और आपको कैसे लगा। तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना भी मत भूलिएगा ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ या अदर कोई एक वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।